वैसे शुरू तो लॉजिकली वायदा वाले रिजल्ट से करना चाहिए था, लेकिन pb fintech से शुरू कर रहा हूं क्योंकि पता नहीं, हो सकता है 45 के बाद किसी भी वक्त Large Trade हो जाए, क्या पता किस तरह की डिमांड बैठ जाए। pb fintech में दरअसल एक Large Trade होने की तैयारी हो रही है। कहा जा रहा है इस कंपनी के डायरेक्टर्स 1.86% हिस्सा बेचेंगे, जिसमें चेयरमैन और सीईओ साहब जो हैं दहिया 54 लाख शेयर्स बेच रहे हैं और वाइस चेयरमैन और होल टाइम डायरेक्टर हैं बंसल साहब, वो भी अपना माल छोड़ेंगे करीब करीब 30 लाख शेयर्स के आसपास। दोनों का मिलकर साढ़े छह परसेंट स्टेक है इस समय कंपनी में। कहा यह जा रहा है ये Large Trade इसीलिए हो रहा है कि टैक्स पेमेंट्स और फ्यूचर ईसॉप एक्सरसाइज के लिए प्रोसीड्स का इस्तेमाल होगा और यहां से अब अगले एक साल तक ये एंटिटीज माल नहीं छोड़ेंगी, यानी कि प्रमोटर्स माल नहीं बेचेंगे, फर्दर स्टेक सेल के लिए बाजार में नहीं उतरेंगे। फ्लोर प्राइस है 1258, यानी कि कल की क्लोज से अप टू 6% का डिस्काउंट। खबर तो खराब सी है, पर आजकल पैसा हर जगह इतना है, खासतौर पर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस के पास, कि हाथों हाथ ले लिया जाता है। खैर वो जब होगा, जिस विंडो पे होगा, उससे क्लैरिटी आ जाएगी आज की चाल कैसी रहेगी। कल लेकिन ऑलरेडी पांच साढ़े पांच परसेंट चढ़ा हुआ था ये स्टॉक। आ, सनी टेक्निकली तो बाद में लेंगे, फंडामेंटली आप लोग रडार पे आपके है क्या? बहुत अच्छे मूव्स एंजॉय कर रखे हैं, तेरह सौ चौदह सौ पे आके खड़ा हुआ ऑलरेडी, दिन साल के इसके लोज से तो गजब रिकवरी ट्रेड बना हुआ है।
डेफिनेटली आई थिंक कहीं ना कहीं एक जो रिकवरी देखी हमने परफॉर्मेंस में uh, काफी रोबस्ट रही है pb fintech में। In fact across the tech platform, whether it is Zomato, PB Fintech, हम एक काइंड ऑफ कंसिस्टेंट इंप्रूवमेंट तो uh, देख ही रहे हैं। हालांकि uh, जिस तरह से अब रिसेंटली रैली हुई है स्टॉक में, मुझे लगता है कि थोड़ा सा बाय ऑन डिप का uh, जो स्ट्रेटेजी रहेगी वो बेहतर, बेहतर रहेगी pb fintech को लेकर।
हाँ, pb fintech देखते हैं भाई। हाँ,
इसमें आई थिंक एक ही चीज़ है शायद विंडो में नहीं हो रही है ये, क्योंकि डिस्काउंट ज़्यादा है तो उसके ऊपर कर।
आज लग रहा था मैं लाल, उस दिन मैंने सिप्ला ले लिया गलती से लाल, और हाथों हाथ तीन टाइम बुक्स बिल्ड हुई और वो खबर तो
हाँ हाँ वो वो ये हाँ बट देख देख लेते हैं। देखिए क्या आता है ना, इसमें डिपेंड करता है। अब हो सकता है कि मैक्सिमम डिस्काउंट है वैसे भी, वो हो सकता है अगर डिमांड ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो तो विंडो में भी एग्जीक्यूट हो जाए।
हाँ
वैसे चांसेस कम है इस बार विंडो में एग्जीक्यूट होने के, लेकिन देख लेते हैं। एक तो प्लेटफॉर्म कंपनी है ये, मेरा ये मानना है कि इसमें आज वन वे और द अदर बॉटम बनेगा।
हाँ
वैसे भी ये स्टॉक काफ़ी स्ट्रांग रहा है, एक मेरे काफ़ी प्रेफर्ड पिक्स में भी रहा है।
हाँ
मैंने एक बास्केट अप्रोच में जब बात की थी उसमें उसमें खैर जोमेटो था, pb fintech था, नौकरी था, अनफॉर्चुनेटली पेटीएम भी था।
यस
अब वो समय किसी को नहीं पता था कि होगा, लेकिन ये सब स्टॉक्स हैं इसमें, तो ये शायद इसमें आज लग रहा है कि एक बॉटम बनेगा शायद, क्योंकि स्टॉक काफ़ी स्ट्रॉन्ग है।
हाँ नहीं और ओके अच्छा, सिप्ला और इसमें फर्क क्या था? सिप्ला 4-5% उस दिन से पहले गिरा हुआ था जिस दिन खबर आई थी, पिटा हुआ स्टॉक था। ये pb fintech चढ़ा हुआ स्टॉक है, एकदम तार जैसे खड़ा हुआ था कल, और शाम को अपडेट आया कि प्रमोटर्स माल छोड़ेंगे, ये ध्यान रखना है। अब आइए कुछ वायदा के रिजल्ट्स पे। उसमें पहले बायोकॉन रखता हूं आपके सामने। नंबर्स दिखने में कमजोर से लगेंगे, पर पहले बता देता हूं जो एक्सपेक्टेड था उससे बेहतर परफॉर्म करके दिखाया है। आ, मानस, बायोकॉन का चार्ट आप रेडी रखो। आय में 4% की गिराव बढ़त है, एक्सपेक्टेड था फ्लैट रहेगी, 2% के आसपास पड़ेगी। मार्जिन 26 से घट के 23.4 पे आए हैं, एक्सपेक्टेड 21.5 था। तो इसलिए मैं कहा जो एक्सपेक्टेड था उससे बेहतर परफॉर्म करा, better than estimates number deliver करें। दरअसल इसका बायोसिमिलर कारोबार इस पूरे फाइनेंशियल ईयर में अब 1 बिलियन का आंकड़ा क्रॉस कर गया है। और इसने ये भी कहा है कि इन्होंने इसके कॉन्फ्रेंस कॉल जो हुआ था उसमें इन्होंने कहा है कि 250 मिलियन डॉलर्स के आसपास की डेट हमने रीपे करी है। डेट मैनेजमेंट हमारे लिए की प्रायोरिटी है। नंबर्स एक्सपेक्टेशन से बेहतर और इस तरह के इंटरनल्स ठीक ठाक लग रहे हैं। मानस, खरीदूं या नहीं?
देखिए, दो दिन पहले स्टॉक ने अपने एक फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट दिया था, लेकिन ऊपर की तरफ सस्टेन नहीं हो पाया। रिकवरी में कल स्टॉक ने टेन डे मूविंग एवरेज को वापस टेस्ट किया है, लेकिन मेरा समझना है कि इस स्टॉक के लिए ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज बहुत ही अहम सपोर्ट है। तो दो सौ नब्बे रुपए के ऊपर जब तक ट्रेड करता रहे, आप भी लॉन्ग पोजीशन में बने रहिए। और अगर आज तीन सौ सोलह, तीन सौ सोलह रुपए के ऊपर स्टॉक सस्टेन हो तो खरीदारी करनी चाहिए। तीन सौ नौ रुपए के स्टॉप लॉस से तीन सौ तीस रुपए तक के टारगेट्स पॉसिबल है। हालांकि अगर हम लॉन्ग टर्म चार्ट पे देखें तो स्ट्रक्चर बेहतरीन है। आप उम्मीद कर सकते हैं कि अगर आपके पास छह महीने का समय हो तो शायद आपको तीन सौ पचहत्तर या चार सौ रुपए तक के स्तर भी बायोकॉन में देखने को मिल जाएंगे।
बिल्कुल, नंबर्स वगैरह सब ठीक है। मुझे एक ही दिक्कत है बायोकॉन में, बार बार बैन में आ जाता है ये स्टॉक, परमानेंटली बैन में रहने लगा है। अ, अभी भी बैन में मेरे ख्याल से ये स्टॉक, तो ये दिक्कत है इसमें, मतलब ट्रेड बनाना ना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि जब बैन वाले स्टॉक होते हैं उसमें आप हेजिंग कैसे करेंगे, सब थोड़ा सा वहाँ पर दिक्कत आ जाती है उसकी वजह से।
हम्म, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। बायोकॉन ये कहानी है नतीजों की, फीके हैं लेकिन एक्सपेक्टेशन से कम फीके हैं। दूसरा वायदा का रिजल्ट था वोडाफोन आइडिया। गाबा सर, आप चार्ट रेडी रखना। चौथी तिमाही क्यू ऑन क्यू नंबर्स को देखते हैं अपन टेलीकॉम कंपनीज के। 0.6% आय बढ़ी, मार्जिन्स 10 बेसिस पॉइंट्स का इंप्रूवमेंट दिखा रहे हैं 40.9% पे। आ, घाटा हुआ है फिर से 7,675 करोड़ का, पर कुछ इंटरनल्स इंटरेस्टिंग है। सब्सक्राइबर लॉसेस प्रीवियस क्वार्टर से इस क्वार्टर में कम हुए।
आरपू एक सौ छियालीस रुपए पर है, पिछले क्वार्टर से एक परसेंट का improvement, entry level tariff hike जो ली थी उसका फायदा मिल रहा है। और एग्रेसिव केपेक्स की अब ये बात कर रहे हैं, कह रहे हैं अगले तीन साल में हम पचास पचपन हजार करोड़ रुपए तक कैपेसिटी एक्सपेंशन पे खर्च करेंगे। पर गाबा सर देखते हैं कितना वॉक द टॉक होता है, कितना सुधर पाता है दरअसल ये धंधा, कितना कंपीट कर पाता है, ये सब इफ्स हैं बट्स हैं, पता नहीं। ये स्टॉक कैसा प्लेस लगता है?
देखिए आइडिया जो चार्ट है इसको देखना चाहिए from a longer term perspective, higher time frame पर। जब मैं चार्ट देखता हूं तो मुझे लगता है यहाँ पर एक कंसोलिडेशन हो रहा है, यहाँ पर एक एक्यूमुलेशन पैटर्न बन रहा है। इसका जो कंफर्मेशन आएगा एक्यूमुलेशन पैटर्न का वो करीब सत्रह अठारह रुपए के ऊपर जब क्लोज देगा मंथली टाइम बेसिस पर तो वो कंफर्मेशन मिल जाएगा। उसका जो नेक्स्ट लॉजिकल टेक्निकल टारगेट्स कितना आएगा वो हमको ध्यान देना चाहिए। दो टारगेट्स हैं, पहला रहेगा थर्टी रुपीज, फिर रहेगा फोर्टी रुपीज। ये जोन है, वहां तक जाना चाहिए। तो मेरे हिसाब से अगर कुछ क्वार्टर्स दे दें आप हायर टाइम फ्रेम जो मैं चार्ट देख रहा हूं तो उसके हिसाब से लगता है तीस और चालीस का ये जोन है, वहां तक जाना चाहिए। और यहां से डिप्स मिलती है तो बाइंग अपॉर्चुनिटी है और बाय एंड होल्ड स्टॉक है, रोज रोज स्टॉक को नहीं देखना चाहिए। तो ये डिलीवरी बेस्ड ट्रेडिंग करें, इस पर इन्वेस्टमेंट करें और कुछ क्वार्टर्स अपने हाथ पे रखें, उतना पैसा अगर उतना वक्त है आपके पास तो आई थिंक आइडिया एक बेहतर ट्रेड बनता है from a long term perspective.
हम्म, बिल्कुल आइडिया ध्यान रखिए इसमें, लेकिन यही है कि इस होप ट्रेड है, क्योंकि नंबर्स में तो ऐसा कुछ नहीं है जो मतलब अब नंबर्स अगर आने हैं तो बाद में आएंगे।
हम्म।
जैसे मैंने कल भी एक्सप्लेन किया था, आइडिया से ज़्यादा पैसा एक्चुअली भारत में बना है, लेकिन लोगों को चाहिए आइडिया।
हम्म। यस,
अब आगे क्या होगा, क्या आगे वाकई में आइडिया बन पाएगा या नहीं मल्टी बैगर, बहुत फैक्टर्स हैं। सबसे बड़ा फैक्टर होगा टैरिफ हाइक, और उसके बाद गवर्नमेंट क्या डिसाइड करती है, ये भी बहुत चीज़ें हैं।
हाँ।
कोर्ट क्या थोड़ा सा एक नरम रुख लेगा आगे जाकर, ये काफ़ी चीज़ें हैं, मूविंग पार्ट्स हैं, इनको लेकर काफ़ी फैक्टर होगा। लेकिन हाँ, कोई भी तो ग्यारह रुपये के नीचे नहीं जाना चाहिए, वहाँ दिक्कत आएगी। ग्यारह रुपये पे एफ पी ओ आया था, अगर उसके नीचे गया तो फिर सब माल छोड़ना आएगा, तो इसके लिए वहाँ पर बॉटम है एक।
बिल्कुल ठीक बात। यह है आइडिया सेल, वोडाफोन आइडिया की कहानी। आइए अगला क्रॉम्पटन कंज्यूमर यानी कि क्रॉम्पटन ग्रीव्स कंज्यूमर्स। सतपुते साहब क्विकली आप रेडी रखना। इनलाइन नंबर्स हैं, आय नौ परसेंट बढ़ी, ऐसे ही कुछ एक्सपेक्टेड था। इबीटा चार परसेंट गिरा, मार्जिन्स ग्यारह पॉइंट आठ वाले दस पॉइंट चार पे एक सौ चालीस बेसिस पॉइंट्स का कॉन्ट्रैक्शन है, पर स्ट्रीट एक सौ पचास बेसिस पॉइंट्स कॉन्ट्रैक्शन मान के चल रही थी, तो वो इन लाइन ही कहिए आप। और हाईलाइट है वैसे जो कुछ स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस आया है इसके ईसीडी बिजनेस से आया है, इलेक्ट्रिक कंज्यूमर ड्यूरेबल्स का धंधा उसने अच्छा करके दिया। क्रॉम्पटन चार्ट्स पे कैसा सतपुते साहब?
आशीष जी देखिए, क्रॉम्पटन का अगर आप चार्ट देखें, इनफैक्ट डेली चार्ट देखें तो आपको एक क्लियर ब्रेकआउट दिखता है और वो ब्रेकआउट है 320 के आसपास। और जो फॉर्मेशन हम बात करते हैं that's a cup and handle formation. तो मुझे लगता है ये जो 320 है ये एक इंपॉर्टेंट आप कह सकते हैं कि यहाँ पे सपोर्ट बनेगा। और as per the levels are concern मुझे लगता है इसका जो प्रोजेक्टेड टारगेट होना चाहिए वो कम से कम होगा 400 प्लस का, लेकिन इसके लिए थोड़ा वक्त देना पड़ेगा। रही बात आज की, तो देखिए प्रोबेबली 330, 330 ये इसका 10 डीएमआई है जहां पे आपको डिप पे एंटर करना है और मुझे लगता है सामने 350, 360 ये एक आपको स्विंग मिलेगा। सो 330 के ऊपर बाय बनेगा, टेन रुपीज का 10 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस मेंटेन करना पड़ेगा।
बिल्कुल। अच्छा, मैं इनकी मैनेजमेंट की कमेंट्री भी सुन रहा था जो हमारे सिस्टर चैनल पे इन्होंने बात की थी कि डबल डिजिट रेवेन्यू ग्रोथ काफ़ी सालों के बाद आई है इनकी, और ईसीडी मार्जिन्स जो हैं वो 17% हैं इस साल में वर्सेस 12% पिछले साल में।
ओके,
और, अ, इनके, हाँ, इंटरनल अच्छे हैं।
इंटरनल्स अच्छे हैं,
इनके साथ एक दिक्कत हुई थी, इन्होंने जब वो एक्विजिशन किया था बटरफ्लाई वाला, बटरफ्लाई गांधीमती वाला, वो सरदर्द बना हुआ।
वो अभी भी सरदर्द बना हुआ।
उस पर वो कह रहे हैं कि करेक्टिव एक्शन ले रहे हैं, आ, लेकिन वहाँ पर भी eight to ten percent EBITDA expect कर रहे हैं, लेकिन वो हो जाता है कई बार, गलती हो जाती है। हैवेल्स ने भी तो जब लॉयड्स वो का एक्विजिशन किया था तो काफ़ी टाइम तक दिक्कत रही थी ना। तो ये सब चीज़ें देखिए क्या होता है, कंपनियां करती हैं तो एक्विजिशन अपने मतलब भले के लिए, शेयर होल्डर्स के लिए, लेकिन कई बार नहीं होता है। लेकिन जैसे मैं कह रहा हूँ, इसका चार्ट क्लियरली बता रहा है कि कुछ हद तक बॉटम यहाँ पर बन चुका है। इसमें मेन चीज़ यही है, टेक ओवर हो गया या नहीं। अगर तो टेक ओवर हो गया तो ये स्टॉक फिर यहाँ पे नहीं रुकेगा, फिर ये सीधा हज़ार वाला स्टॉक है। नहीं हुआ तो भी एक बार के लिए 250, 252 के नीचे मुझे लगता नहीं यहाँ डाउन साइड है, और वो कंसिस्टेंटली स्टॉक मूव कर रहा है, लेकिन चलना शुरू हुआ पिछले एक महीने से, इसमें कोई डाउट नहीं है।
एक और वायदा का नंबर, और इस बार अमित सेठ साहब आपके पास आऊंगा। कंटेनर कॉर्पोरेशन, कॉनकॉर, यह आखिरी वायदा का नंबर है। चार वायदा के नंबर्स पर रिएक्ट करना है आज हमको। ठीक है, आय साढ़े छह परसेंट बढ़ी, उसके सामने एबिटा साढ़े ग्यारह परसेंट बढ़ा, मतलब मार्जिन इंप्रूव हुए, एक्सपैंड हुए, नब्बे बेसिस पॉइंट्स का मार्जिन एक्सपेंशन और मुनाफा साढ़े तेरह परसेंट बढ़ा है। वॉल्यूम्स अच्छे आए, ग्यारह साढ़े ग्यारह परसेंट वॉल्यूम्स बढ़े, उसके सामने आय साढ़े छह परसेंट बढ़ी, इसका मतलब रियलाइजेशंस थोड़े से पेन में थे। तो मिले जुले नंबर इसलिए कह रहा हूं, अदरवाइज एक्सपेंशन है मार्जिन वगैरह में, हाईलाइट वॉल्यूम ड्रिवन, ये पूरा मोमेंटम। सेठ साहब, लेकिन चार्ट्स पे कैसा है ये कंटेनर कॉर्पोरेशन?
जी आशीष जी, चार्ट्स में तो कोई दिक्कत नहीं है, स्ट्रक्चर काफी पॉजिटिव है। रिसेंटली हमने स्टॉक में एक शार्प मूव देखा था, उसके बाद एक पुल बैक आया टेन और ट्वेंटी डेमा के आसपास और वापस स्टॉक एक पुल बैक मोड में है। अगर risk reward point of view से देखें तो अराउंड थाउजेंड टेन, थाउजेंड ट्वेंटी एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एरिया है इसका, वहां पे स्टॉक मिले तो रिस्क रिवॉर्ड फेवरेबल रहता है। नाइन नाइनटी का in that case stop loss लगाएंगे और ऊपर में मुझे लगता है थाउजेंड सिक्सटी, थाउजेंड सेवेंटी के टारगेट्स पॉसिबल है, but buy on dips will be a better strategy.
Buy on dips बेहतर स्ट्रैटेजी है। सावंत साहब, वेदांता देखिएगा। अच्छा, वेदांता और अदानी पोर्ट दोनों देख डालिए ताकि समय थोड़ा सा अपन मैनेज कर पाए। वेदांता कल बोर्ड मीट का आउटकम आया, ग्यारह रुपए पर शेयर का बढ़िया डिविडेंड डोल आउट हो रहा है।
8,500 करोड़ रुपए कह रहे हैं वाया इश्यूएंस ऑफ सिक्योरिटीज हम रेज करेंगे। और तीसरा वेदांता कॉपर इंटरनेशनल एक प्लांट सेटअप कर रहे हैं सऊदी अरेबिया में, जिसकी 125 केटीपीए कैपेसिटी होगी। खबरें अच्छी हैं अदानी पोर्ट्स के लिए, लेकिन थोड़ी सी गड़बड़ा गई खबर है। ये कह रहा है नॉर्वे कि हम अदानी पोर्ट्स को अपने गवर्नमेंट पेंशन फंड ग्लोबल से एथिकल कंसर्न्स के चलते एक्सक्लूड कर रहे हैं। और है बड़ा government pension fund global, large trade में आपको हमेशा नाम नजर आता है क्योंकि दुनिया भर के लार्ज फंड्स में से एक है, दुनिया भर की इक्विटी का डेढ़ परसेंट इकलौता फंड ओन करता है। और ये कह रहा है हम एथिकल कंसर्न्स के चलते अदानी पोर्ट, और रीजन उन्होंने दिए हुए हैं तो इसलिए एक्सक्लूड कर रहे हैं। इनमें से किसी में ट्रेड दिख रहा है क्या? वेदांता कल जाते जाते वैसी तेजी में था, कल जाते जाते और तेजी दिखा गया। अदानी के लिए थोड़ी सी खबर तो निगेटिव ही है, सेंटिमेंट निगेटिव तो है ही है।
तो आशीष जी, अगर वेदांता की बात करें, ये क्लियर कट ब्रेकआउट और स्ट्रेंथ दिखा रहा है। यहाँ पे एक डिप आनी चाहिए। जो कल की क्लोजिंग थी वो करीबन 433, 432 के आसपास थी। ये स्टॉक अगर 422, 424 के आसपास मिले, एक अच्छे लेवल पे बाय हो जाएगा। स्टॉप लॉस लगेंगे 415, 415, वहां से आप एक नेक्स्ट टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हो 450, 55 का। जहां तक अडानी पोर्ट्स की बात है तो यहाँ कल जो हाई बना हुआ है वो एक रेजिस्टेंस नजर आ रहा है, अहम रेजिस्टेंस को ये टकरा है और मुझे लग रहा है ये करीबन तेरह सौ पैंसठ जब तक ये क्रॉस नहीं होता है मैं यहाँ पे बाय रिकमेंड नहीं करूंगा। और जिनके पास पोजीशन हो वो 1320, 1320 का एक स्टॉप लॉस लगा के चले। अगर ये ब्रेक हो तो एक बार आपको बाहर आना होगा।
हम्म, थोड़ा सा वॉच आउट करिए। दोनों स्टॉक्स इंटरेस्टिंग, लेकिन दोनों में ब्यूटीफुली सावंत साहब ने आपको एक्सप्लेन कर दिया किस तरह के समीकरण बैठ रहे हैं। अच्छा, आज इलेक्शन सिलेक्शन में सनी जी हैं, इनसे जानेंगे कुछ बढ़िया सा एक फंडामेंटल तड़का। और आज मानस से रिक्वेस्ट करी थी कि आप पोजिशनली कुछ बताओ कहाँ पे दाव लगाना चाहिए। आ, पहले आज के अब गुड बैड अगली की तरफ बढ़ते हैं, क्विकली रन थ्रू करता हूं, पहले अच्छे नंबर्स बताता हूं। और सतपुते साहब एक काम करिएगा, त्रिवेणी टरबाइन आप प्लीज देख के रखिएगा। एंड्योरेंस के अच्छे नंबर्स हैं, आय 20% बढ़ी, इबीटा में साढ़े छत्तीस परसेंट का उछाल, यानी कि मार्जिन 170 बेसिस पॉइंट्स एक्सपैंड करे। आय बढ़ी, मार्जिन भी बढ़िया एक्सपेंशन है, दिख अच्छे रहे। त्रिवेणी टरबाइन ऐसे ही अच्छे नंबर्स हैं, आय में 24% का जंप, इबीटा 35% इंप्रूव हुआ और मार्जिन 160 बेसिस पॉइंट्स का इंप्रूवमेंट परकुलेट हुआ, मुनाफा 36% बढ़ गया। ऐसे ही डिसेंट नंबर्स हैं संसेरा इंजीनियरिंग के, साढ़े बीस परसेंट आय बढ़ी, मार्जिन 150 बेसिस पॉइंट्स का इंप्रूवमेंट, 35 करोड़ का मुनाफा बढ़ के 86 करोड़ रुपए। ये अच्छे नंबर्स थे कैश के। सतपुते साहब, त्रिवेणी टरबाइंस
आशीष जी, बेहतरीन चार्ट है and it's on the verge of breakout. In fact अगर आप इसका डेली चार्ट देखें तो लगता है कि अगर आज ये 606, 606 इस नंबर के ऊपर, इस लेवल के ऊपर खुलता है, फिर मुझे लगता है एक बड़ा ब्रेकआउट का की मोहर इस पे लगेगी, जिसका टारगेट कम से कम मुझे लगता है 635 से 640 का होगा इनिशियली, एंड प्रोबेबली पोजिशनली मुझे लगता है कि 680 टू 700 का टारगेट अनफोल्ड करेगा। तो आज के लिए आप कह सकते हैं कि एक इंपॉर्टेंट नंबर होगा 606। इस इस लेवल को वॉच करें, इस लेवल के ऊपर अगर खुलता है तो it's a clear buy, stop loss होगा 10 पॉइंट्स का, so your stop loss will be at 595।
छह जरा कीनली वॉच आउट करिएगा। मिक्स नंबर्स है, उस पर किसी पे नहीं जाता हूँ। इसके बाद वीक लेकर आऊँगा तो बातचीत कर लेंगे एक्सपर्ट से। मिले जुले नंबर्स किस किस के हैं? एक वो पेंट कंपनी एक्सो नोबेल, आय दो ढाई परसेंट बढ़ी, मार्जिन तीस बेसिस पॉइंट्स बढ़े, डिसेंट से हैं। डीसीएक्स सिस्टम मिक्स्ड इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आय तो छियालीस परसेंट बढ़ी, पर उसके सामने मार्जिन 390 बेसिस पॉइंट्स कॉन्ट्रैक्ट कर गए। केन्स टेक्नोलॉजीज के भी मिले जुले रखता हूँ क्योंकि आय में बहुत गजब का पिछहत्तर परसेंट का जंप है, पर यह भी मैनेज मार्जिन्स को नहीं कर पाए। हालाँकि डीसीएक्स जैसा पेन नहीं है मार्जिन्स के फ्रंट पे, 130 बेसिस पॉइंट मार्जिन्स का कॉन्ट्रैक्शन है। Krishna institute of medical sciences, जिसे अपन किम्स भी कहते हैं, मिले जुले हैं, आय 10 परसेंट बढ़ी पर मार्जिन्स 320 बेसिस पॉइंट्स गिरे। ये फार्मा हेल्थ केयर में लोग क्यू ऑन क्यू भी देख ले सकते हैं, तो मैं क्यू ऑन क्यू देख, क्यू ऑन क्यू मार्जिन जरूर 80 बेसिस पॉइंट्स का इंप्रूवमेंट है, पर मैं मिक्स रखता हूँ। ऐसे ही पोकरना नाम की कंपनी मिक्स्ड है, आय फ्लैट थी पर मार्जिन्स में 590 बेसिस पॉइंट, यानी कि कह लीजिए 6 परसेंट का इंप्रूवमेंट, पर आय फ्लैट रही, इसीलिए मिक्स रखा, नहीं तो इंटरनल्स इसके अच्छे थे। अब आइए कुछ वीक नंबर्स पे, और उस पे जेके पेपर गाबा सर आप रेडी रखना, आ रहा हूँ मैं आपके पास। तीन वीक नंबर्स बताता हूँ आपको। जेके पेपर की आय फ्लैट थी, उसके सामने मार्जिन्स 730 बेसिस पॉइंट्स उड़ गए। रत्नामणि मेटल्स एंड ट्यूब्स आय फ्लैट थी, उसके सामने मार्जिन्स 360 बेसिस पॉइंट्स गए। फ्लैट मतलब 0.2 परसेंट का आय में डिक्लाइन था, इसलिए मैंने कहा फ्लैट, और इसके सामने मार्जिन कितने चैलेंजिंग हो गए। ऐसे ही प्रिंस पाइप्स नाम की कंपनी, आय सवा तीन परसेंट गिरी और मार्जिन 690 बेसिस पॉइंट्स कट गए, सात परसेंट मार्जिन में डिक्लाइन था। तीन वीक। गाबा सर जेके पेपर,
वेल, जेके पेपर का जो चार्ट है उसके हिसाब से लगता है कि एक अपमूव ऑन है। 300 स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है थ्री थोड़ा डिप मिलता है तो कोई बात नहीं, लेकिन 450 तक पॉसिबल है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए। शॉर्ट टर्म में थोड़ी वीकनेस है जेके पेपर।
तीन क्विकली स्टॉक्स इन न्यूज और रख देता हूँ। डिक्सन टेक्नोलॉजीज रडार पर रखिएगा। एसर प्योर नाम की कंपनी के साथ करार कर रहा है, उसके लिए कंज्यूमर अप्लायंसेस प्रोडक्ट्स बनाएगी।
इंडोको रेमेडीज के रिजल्ट्स पे कल रिएक्ट कर रहे थे, शाम को अपडेट आया कि यूएसएफडीए ने इनकी एक नवी मुंबई में फैसिलिटी है, उसमें कोई आपत्ति सामने नहीं, इंस्पेक्शन सक्सेसफुली कंप्लीटेड। और जायडस लाइफ की अभी सुबह सुबह खबर आई है कि एमएसएन लैब्स की कंपनी के साथ करार करा है यूएस में लाइसेंसिंग और सप्लाई का, रख लीजिएगा इनको रडार पे। और रिजल्ट्स आज जेएसडब्ल्यू स्टील के और पांच वायदा बाजार के छह बाजार के नंबर्स वो तो अपन बता चुके हैं। इलेक्शन सिलेक्शन की तरफ बढ़ा जाए, दोनों एक्सपर्ट्स को रख दीजिए स्क्रीन पे। सन्नी जी, क्या खरीदवा रहे हो सर?
या आशीष जी, आज का इलेक्शन पिक रहेगा Cholamandalam investment and finance limited, Murugappa group की कंपनी है। बेसिकली रूरल फाइनेंसिंग एनबीएफसी है। प्रीडोमिनेंटली इनका जो लेंडिंग पोर्टफोलियो है that is towards vehicle finance, और इसके अलावा ऑफलेट हमने देखा है कि इनका जो डाइवर्सिफिकेशन हुआ है होम लोन और इसके अलावा जो पर्सनल लोन एसएमई सेगमेंट में प्रीडोमिनेंटली रूरल बेल्ट में फंडिंग करती है। और हमें लगता है कि पोस्ट इलेक्शन और जिस तरह से अब इस साल नॉर्मल मानसून की एक्सपेक्टेशन है उसके चलते इनकी जो एडवांसेस की ग्रोथ है अगले दो साल में थर्टी परसेंट के से ग्रो होगी। एनपीए रेशियो जो इनके स्पाइक हो गए थे कोविड के बाद, मुझे लगता है कि अब काफी हद तक कंट्रोल में आ गए हैं। साढ़े छह परसेंट हो गया था कोविड में, घट करके जीएनपीए साढ़े तीन परसेंट हो गया है। और एट द सेम टाइम एक कंपनी में एग्रेशन देखा गया इस क्वार्टर का जब कॉन कॉल हुआ था तो जब हिस्टोरिकली जब कंपनी बी वाइज।
बिल्कुल ठीक, ओके, तो चो, चोला सनी जी के रडार पे। मानस क्विकली आपका पिक।
देखिए, पीएफसी पे रिकमेंडेशन है, पीएफसी पे खरीदारी करने की राय रहेगी। कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा है लगातार, तो ट्वेंटी वीक मूविंग एवरेज पे स्टॉक सपोर्ट ले रहा है। स्टॉक तैयार है एक फ्रेश ब्रेकआउट के लिए, तो यहाँ पर पीएफसी में खरीदारी करेंगे, चार सौ उन्नीस रुपए का स्टॉप लॉस लगाएंगे और पांच सौ बीस रुपए के टारगेट सेट करेंगे।
परफेक्ट, ये हो गया आज के बेहतरीन इलेक्शन सिलेक्शन पिक्स, दोनों फाइनेंशियल्स। मुनाफे की तैयारी अब समेट ली जाए।
बता दें कि MoneyControl पर दिए गए विचार एक्सपर्ट्स के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को MoneyControl की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।